खबर बिल्कुल यकीन ना करने वाली खबर है, यकीन नहीं हो पा रहा है कि श्रीदेवी अब हमारे बीच नहीं रही हैं। इस बीच प्रियंका चोपड़ा ने ट्वीट किया है, उन्होंने लिखा, मेरे पास कोई शब्द नहीं है, श्रीदेवी को प्यार करने वाले हर व्यक्ति के प्रति संवेदना, एक काला दिन, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। प्रियंका चोपड़ा ने यह ट्वीट किया। इसके अलावा ऋषि कपूर ने क्या लिखा है ट्विटर पर आपको बताते हैं। मतलब पूरा बॉलीवुड सकते में है। इसके अलावा देश के बहुत से लोग जो चाहने वाले हैं श्रीदेवी के, वो शॉक्ड हैं। श्री ऋषि कपूर ने लिखा है, जगते ही श्रीदेवी के निधन की दर्दनाक खबर सुनी, सदमे में हूं। Bony Kapoor और उनकी दोनों बेटियों के प्रति मेरी संवेदनाएं हैं। अक्सर अपनी बेटियों के साथ ही नजर आया करती थी श्रीदेवी। अब क्योंकि उनकी बड़ी बेटी फिल्म में डेब्यू कर रही थी, ऐसी स्थिति में हर जगह श्रीदेवी उनके साथ होती थी, उनका ख्याल रखती थी। ए आर रहमान ने लिखा है, R I P rest in peace Sridevi, पूरे परिवार के प्रति मैं अपनी संवेदनाएं व्यक्त करता हूं। पूरा बॉलीवुड, पूरा बॉलीवुड इस वक्त एकजुट है और जैसा, अ, अ, संवाददाता ने बताया कि कोई सोया नहीं रात भर, जैसे ही जिस जिसको ये खबर मिलती चली गई, खासतौर से बॉलीवुड में किसी को नींद नहीं आई और सभी सोच रहे थे कि काश ये खबर अफवाह हो, लेकिन ऐसा नहीं है। इस खबर पर यकीन करना बेहद मुश्किल है, लेकिन वाकई श्रीदेवी सबको सदमा देके चली गई हैं। ये तस्वीरें, सबसे ताज़ा तस्वीरें उनकी दिखा रहे हैं। उनकी पारे घर के एक शख्स की शादी थी, मोहित मारवा की शादी थी, जिसकी शादी में शिरकत करने के लिए श्रीदेवी दुबई पहुंची हुई थी और दुबई में ही श्रीदेवी का निधन हुआ। 54 साल सिर्फ श्रीदेवी की उम्र थी। बताया जा रहा है कि दिल का दौरा पड़ा श्रीदेवी को। अमिताभ बच्चन ने भी ट्वीट करके, अ, श्रीदेवी को श्रद्धांजलि दी है। तो श्रीदेवी अब नहीं रही हैं हमारे बीच और साथ ही ये भी जानना बेहद ज्यादा शॉकिंग है कि किस तरीके से इतनी कम उम्र में उन्होंने अंतिम सांस ली। अमिताभ बच्चन ने लिखा, ना जाने क्यों एक अजीब सी घबराहट हो रही है।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।